आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत नईटांड पंचायत भवन परिसर में शिविर का आयोजन किया गया। इस दौरान प्रखंड प्रमुख अंजू देवी, बी डी ओ गौतम कुमार, मुखिया किशोर साव, उप मुखिया पंचायत समिति सदस्य सहाना प्रवीण, पंचायत समिति सदस्य प्रतिनिधि इरशाद आलम और समाज सेवी देव नारायण यादव के द्वारा कार्यक्रम का शुभारंभ दीप प्रज्वलित कर किया गया। शिविर में आमजनों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। शिविर में अम्बुआ आवास योजना, सर्वजन पेंशन योजना, मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना, मनरेगा, पेयजल और स्वच्छता विभाग, जे एस एल पी एस, महिला एवं बाल विकास, पशुपालन विभाग, कृषि विभाग, स्वास्थ्य विभाग के द्वारा दर्जनों से अधिक स्टॉल्स लगाकर योजनाओं के लिए एक हजार से अधिक आवेदन प्राप्त किए गए। वहीं कुछ आवेदकों की समस्याओं का निस्तारण ऑन the spot किया गया। नईटांड शिविर में आए हुए लोगों ने मुख्यमंत्री का संबोधन भी सुना। नईटांड मुखिया किशोर साहब ने कहा कि सरकार आपके द्वार कार्यक्रम से आमजनों को सीधा फायदा पहुंच रहा है। कोडरमा से मुकेश गोस्वामी की रिपोर्ट।
सबसे पहले मैं माननीय मुख्यमंत्री श्रीमान हेमंत सोरेन जी को इस कार्य के लिए धन्यवाद का पात्र मैं मानता हूं कि जो अभी कच्चे मकान में रह रहे हैं उनके लिए पूरे पक्के मकान का जो तीन रूम का व्यवस्था कर रहे हैं, वो सचमुच कहीं ना कहीं एक नया दीपक जलाना कर रहे हैं और एक नई किरण जगी हुई है जो जनता के बीच में। और मैं उनसे ये भी कहना चाहूँगा कि जो किरण आप उनके मन में जगाए हैं ये अबू आवास को लेकर, वो जल्द से जल्द पूरा किया जाए। उसको जिस तरह से अभी फॉर्म को जमा किया जा रहा है उसी तेज़ी से अगर उनका आवास बन जाता है तो कहीं ना कहीं हमारे झारखंड में जो कहा जाता है कि हमारा झारखंड एक बहुत ही संपूर्ण जो है यहाँ की राज्य, उसमें हमारा श्रेणी आ सके। इसमें क्या है कि बहुत धन्यवाद के पात्र हैं वो इसमें भी कि सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना जो है वो बच्चियों को दिया जा रहा है क्लास एट से लेकर अलेवन ट्वेल्व के बच्चों को पढ़ने के लिए, और जिनकी शादी करने के लिए जिनका एज अट्ठारह साल या उन्नीस साल हो गया है उन्हें बीस हज़ार रुपये की राशि जो दी जा रही सरकार की तरफ से, वो काफ़ी सराहनीय कार्य किया जा रहा है। एक गरीब तबके के बच्चों के लिए पढ़ने के लिए खास करके जो आठवीं क्लास में बच्चे हैं उनको पच्चीस सौ रुपये दिया जा रहा है, जो अलेवन ट्वेल्व में बच्चे हैं उनको पाँच हज़ार रुपये की राशि दी जा रही है। वो काफ़ी सराहनीय कार्य उनके द्वारा किया जा रहा है। और इससे क्या हो रहा है कि गार्जियन को बच्चों को पढ़ाने में कहीं ना कहीं उन्हें मदद मिल रही है। और ये सारे जो गार्जियन हैं वो माननीय मुख्यमंत्री श्रीमान हेमंत सोरेन जी का धन्यवाद कर रहे हैं, वो हम लोगों के द्वारा मैसेज देना चाहते हैं।
सरकार को मैं, मैं अपने पंचायत की ओर से, अपनी नईटांड की धरती से सबसे पहले मैं स्वागत करता हूं।
कि यह अबुआ आवास का आयोजन किया गया, इसके लिए मैं सरकार का अपने पंचायत की ओर से आभार प्रकट करता हूं। रही खुशी की बात कि ये पहला मौका है कि अबुआ आवास एक योजना लाया गया। इसके तहत प्रत्येक लाभुकों को फार्म भरने का मौका मिला। अब मैं सरकार से यही मांग करूंगा कि जिस तरह से फार्म अप्लाई लोग किए हैं उसमें उनकी योगदान भरपूर रहे। मैं यही मांग करूंगा सरकार से। बहुत लोग आशा लगाकर विश्वास से अपना फार्म को अप्लाई किए हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जो खाते में पैसे दिया जाता है, जिसके आधार पर अपने बच्चा लड़के जितने भी हैं सभी लोग अपना मुताबिक साइकिल को ख़रीद पाता है। पहले यह साइकिल लोगों को ख़रीद कर दिया जाता था, आज के डेट में राशि देकर अपने मनो मन मुताबिक साइकिल को ख़रीद पाता है। बताना चाहूँगा कि बहुत से लोग फार्म को फिलअप किए, जिनका किसी कारणवश नहीं कर पाए, वो घर में नहीं है कि बाहर में हैं, वो आगे मतलब जा कर के बेको में दस तारीख को शिविर लगेगा, उस शिविर में जा कर के आवेदन कर सकता है। और हमारे यहाँ एक पूर्वज से, बाप दादाओं से ये केशो जलाशय रोड जो मुख्य मार्ग से जुड़ा हुआ है, डोमचांच टू पिपचो तक जाती वो रास्ता, उस रास्ता से मेरा गांव का रास्ता जुड़ा हुआ था। नईटांड में रैयत में प्रदीप साहब के द्वारा वह ज़मीन को रैयत बोल करके ज़मीन को काट दिया गया, जो रास्ता दो भाग में बटा हुआ है। आने जाने में लोगों को परेशानी हो रही है और सभी लोग आक्रोश में हैं। कभी भी अप्रिय घटना की घट सकती है, इस प्रकार से उम्मीद किया जा रहा है।